नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सिविल सर्विसेज विद नीरज पे। मैं नीरज गुप्ता आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UPTET 2018 के हिंदी सेक्शन की जो क्वेश्चंस साहित्य से रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादातर हिंदी साहित्य में प्रथम कौन है, ठीक है, कौन से कवि थे, तो उनके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड एक या दो प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। अट्ठारह नवंबर को एग्जाम UPTET का जो प्रस्तावित है उसमें हिंदी सेक्शन में चाहे आपका वन टू फिफ्थ का एग्जाम हो, चाहे सिक्स टू एट का एग्जाम हो, एक क्वेश्चन जो हिंदी साहित्य में प्रथम से रिलेटेड जो है जरूर रहेगा। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, जरूर आपको इस परीक्षा परीक्षा में आपको एक या दो प्रश्न इसी वीडियो से आपको सिर्फ दस मिनट के वीडियो में आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। और जो भी फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करा प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक जरूर कर, करिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। चलिए बिना देरी के हम शुरू करते हैं हिंदी साहित्य में प्रथम। देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका पहले पूछा जाता है कि हिंदी के प्रथम राष्ट्रकवि कौन थे। तो हिंदी के प्रथम राष्ट्रकवि की अगर हम बात करें तो मैथिली शरण गुप्त जी थे। ठीक है, मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है जहां भी हिंदी पूछी जाती है। ठीक है, हिंदी के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? मैथिली शरण गुप्त हैं। एक फैक्ट आपको यहाँ से ये बता देते हैं कि शुद्ध और अशुद्ध से रिलेटेड भी एक प्रश्न पूछा जाता है। ज़्यादातर मैथिली के नाम पे आपको मैथिली लिख के आ जाता है, मैथिली शरण गुप्त। तो जो मैथिली शरण ये है तो ये बिल्कुल रॉन्ग है, इसका शुद्ध रूप है मैथिली होता है, मैथिली शरण, सॉरी मैथिली शरण गुप्त। ठीक है, तो हिंदी के प्रथम राष्ट्रकवि कौन हो गए आपके? मैथिली शरण गुप्त हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका हिंदी के प्रथम कवि। हिंदी के प्रथम कवि सरहप्पा को कहा जाता है। हिंदी के प्रथम कवि सरहप्पा को कहा जाता है। ये राहुल सांकृत्यायन ने बताया था कि हिंदी के प्रथम कवि को जो है सरहप्पा को कहा जाता है, राहुल सांकृत्यायन। नेक्स्ट है आपका कि हिंदी की प्रथम कवयित्री किसे कहा जाता है? तो हिंदी की प्रथम कवयित्री जो है मीराबाई को कहा जाता है। ठीक है, हिंदी के प्रथम कवि आपका सरहप्पा हो गए और हिंदी के प्रथम कवयित्री जो है आपको मीराबाई को कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? सीधे सीधे आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है सुमित्रानंदन पंत जी को। सुमित्रानंदन पंत जी को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कठिन कठिन गद्य का प्रेत किसे कहा जाता है? तो कठिन गद्य का प्रेत आपको कहा जाता है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ये पूरा इन्हीं का नाम है। सीधे सीधे एग्जाम में ये भी प्रश्न पूछता है कि अज्ञेय दे देता है, अज्ञेय किसका पूरा नाम है? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय इनका पूरा नाम है। इन्हें कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है। जब कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है तो कठिन काव्य का भी प्रेत कहा जाएगा। तो कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है? केशव दास को कहा जाता है कठिन काव्य का प्रेत। नेक्स्ट है आपका अष्टछाप का जहाज किसे कहते हैं? तो अष्टछाप का जो जहाज है वो कहते हैं सूरदास को। अष्टछाप का जहाज किसे कहा जाता है? सूरदास जी को कहा जाता है।
ठीक है। नेक्स्ट है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भी कई बार ये प्रश्न पूछा जाएगा कि हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल किसे कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है भक्ति काल को। हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल किसे कहा जाता है? भक्ति काल को कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट है आपका कलम का जादूगर किसे कहते हैं? तो कलम का जादूगर राम वृक्ष बेनीपुरी को कहते हैं। राम वृक्ष बेनीपुरी एक कवि हैं जिनको कहा क्या कहा जाता है? कलम का जादूगर कहा जाता है। अगर यही प्रश्न पूछा कलम का सिपाही किसे कहा जाता है या कलम किस का सिपाही की रचना किसने की है, तो मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा की गई है। कलम का जादूगर हो गया तो भाषा का जादूगर होगा, तो भाषा का जादूगर किसे कहा जाता है? भाषा का जादूगर कहते हैं शिवपूजन सहाय को। शिवपूजन सहाय जी को भाषा का जादूगर कहा जाता है। इस वीडियो को आप दोस्तों एक या दो बार देखेंगे तो आपको ये पूरा फैक्ट अच्छे से याद हो जाएगा, तो आपको हमेशा के लिए काम आएगा जहाँ भी हिंदी पूछी जाती है। नेक्स्ट है आपका कवियों का कवि, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार यह प्रश्न पूछा जाएगा, पूछा गया है कि कवियों का कवि किसे कहा जाता है? शमशेर बहादुर सिंह को कवियों का कवि कहा जाता है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट पे, हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे कहते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट है, पृथ्वी हिंदी का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास किसे कहा जाता है? तो हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास जो है मैला आंचल को कहा जाता है। ठीक है, मैला आंचल जो है हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास है, जिसकी रचना फणीश्वरनाथ रेणु जी के द्वारा की गई है। जिसकी रचना जो है फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा की गई। सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाएगा कि मैला आंचल किसकी रचना है, तो फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है। नेक्स्ट है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, हिंदी का प्रथम उपन्यास। हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? परीक्षा गुरु। परीक्षा गुरु हिंदी का प्रथम उपन्यास है यहाँ पे। ठीक है, ये आंचलिक उपन्यास था। ऊपर जो हम बात किए थे हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास है और ये हिंदी का प्रथम उपन्यास। आंचलिक उपन्यास अगर पूछा जाता है तो आप मैला आंचल बताएंगे, प्रथम उपन्यास पूछा जाएगा तो आप परीक्षा गुरु बताएंगे। ठीक है, परीक्षा गुरु की रचना किसने की है? लाला श्रीनिवासन ने। लाला श्रीनिवासन ने परीक्षा गुरु की रचना की है। हिंदी की पहली कहानी, हिंदी की पहली कहानी कौन सी है? इंदुमती। इंदुमती जो है हिंदी की पहली कहानी है जिसकी रचना जो है किशोरी लाल गोस्वामी जी के द्वारा की गई है। किशोरी लाल गोस्वामी ने इंदुमती की रचना की है जिसे हिंदी की पहली कहानी कहा गया है। हिंदी का प्रथम एकांकी, हिंदी का प्रथम एकांकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रथम एकांकी एक घूंट, एक घूंट बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। ये किसके द्वारा रचित की गई है? जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा रचित की गई है। हिंदी का प्रथम एकांकी अगर प्रश्न पूछा जाता है आपसे तो एक घुट जो है हिंदी का प्रथम एकांकी जिसकी रचना जयशंकर प्रसाद जी द्वारा की गई है। दोस्तों जो भी फर्स्ट टाइम चैनल विजिट कर रहा है प्लीज़ इस चैनल को सिविल सर्विसेज विथ नीरज को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें, बिना सब्सक्राइब किए आगे मत जाइएगा। प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर दें क्योंकि ढेर सारी नोटि ढेर सारे जितने वीडियो होंगे आपके UPTET से रिलेटेड, यूपी पीसीएस से रिलेटेड, बिहार पीसीएस से रिलेटेड सभी इस चैनल पर अपलोड कराए जाएंगे। अभी PARUL MAM के द्वारा जो है दो वीडियो इन्वायरमेंट से रिलेटेड, एक जियोग्राफी से रिलेटेड वीडियो यानी कि राष्ट्रीय उद्यान से रिलेटेड वीडियो अपलोड की गई है, तो उसका लिंक हम आपको यहाँ पर, अ, कम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देंगे, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो UPTET के लिए आपका राष्ट्रीय उद्यान से एक प्रश्न निश्चित आएगा, तो वहाँ पे आप मैप के द्वारा मैडम के द्वारा समझाया गया है, तो उसको आप देख सकते हैं वहाँ से। नेक्स्ट है आपका हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त। हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त किसे कहा जाता है? सरयू पार की यात्रा। सरयू पार की यात्रा को जो हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त कहते हैं, जिसे भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है हिंदी का प्रथम समाचार पत्र, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कई बार पूछा जाता है, उत्तंड मार्तंड, जिसकी रचना 1826 ईस्वी में पंडित जुगल किशोर के द्वारा की गई थी। ये कहाँ से प्रकाशित की जाती थी? कलकत्ता से। और इसका कौन सा प्रकार था? यह साप्ताहिक रूप में प्रकाशित की जाती थी, यानी सप्ताह में एक बार निकाली जाती थी। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र जो प्रकाशित किया गया है उत्तंड मार्तंड पंडित जुगल किशोर के द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सभी फैक्ट इंपॉर्टेंट है, तो सभी को आपको ध्यान में रखना है। सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाए पूछा जाएगा कि हिंदी का प्रथम समाचार पत्र उत्तंड मार्तंड प्रकाशित किया जाता था, तब सीधे कलकत्ता बता देंगे। कब प्रकाशित किया जाता? 1826 में। किसके द्वारा? पंडित जुगल किशोर के द्वारा। कैसी, किस प्रकार की ये पत्रिका थी? साप्ताहिक पत्रिका थी। तो कई प्रश्न आपको यहाँ से मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष बीजी खेर थे। बीजी खेर जी जो है राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है खड़ी बोली का प्रथम कवि। खड़ी बोली का प्रथम कवि अमीर खुसरो जी को कहा जाता है। खड़ी बोली का प्रथम कवि अमीर खुसरो जो है खड़ी बोली के जन्मदाता भी कहते हैं। देखिए यहाँ पर खड़ी बोली के जन्मदाता अमीर खुसरो और खड़ी बोली का प्रथम कवि अमीर खुसरो। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट है खड़ी बोली गद्य का जन्मदाता। अब देखिए खड़ी बोली का जन्मदाता अमीर खुसरो है, लेकिन खड़ी बोली गद्य जाता है। खड़ी बोली गद्य का जन्मदाता भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य जो है प्रिय प्रवास, जिसे अयोध्या जी सॉरी हरिऔध यानी कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के द्वारा प्रिय प्रवास की रचना की गई है, जिसे खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता। देखिए आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता भी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को ही कहा जाता है। आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको आप याद कर लीजिएगा अच्छे से। हिंदी नवजागरण का अग्रदूत भी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कहा जाता है। ठीक, आधुनिक हिंदू हिंदी आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता और हिंदी नवजागरण का अग्रदूत भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कहा जाता है। द्विवेदी युग का प्रवर्तक महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को कहा जाता है। द्विवेदी युग का प्रवर्तक जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को कहा जाता है। ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है द्विवेदी युग की सर्वश्रेष्ठ पत्रिका सरस्वती। द्विवेदी युग की सर्वश्रेष्ठ पत्रिका जो थी सरस्वती थी, जिसका जिसका प्रकाशन महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के द्वारा किया जाता था। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के द्वारा सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन किया जाता था। नेक्स्ट है छायावाद का प्रवर्तक। छायावाद का प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद, मोस्ट इंपॉर्टेंट। छायावाद के प्रवर्तक कौन थे? जयशंकर प्रसाद जी थे। छायावाद का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य की बात करें तो इन्हीं के द्वारा रचित रचना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कामायनी। ठीक है, कामायनी किसके द्वारा रचित है? जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा रचित है। ये छायावाद के सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है। छायावाद के चार आधार स्तंभ यानी चार कवि हैं छायावाद के, जयशंकर प्रसाद जी, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा। जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा, ये चारों लोग जो है छायावाद के चार आधार स्तंभ हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अध्यक्ष जो है प्रेमचंद जी थे। प्रथम अध्यक्ष जो है प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अध्यक्ष जो प्रेमचंद जी थे, जिसकी स्थापना 1936 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट है प्रयोगवाद का प्रवर्तक कौन है? तो अज्ञेय, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय प्रयोगवाद के प्रवर्तक थे। तार सप्तक मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। तार सप्तक का संपादक कौन है? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय उन्नीस में तार सप्तक का संपादक संपादन किया करते थे। नेक्स्ट है हिंदी में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करता सुमित्रानंदन पंत जी है, चिदम्बरा के लिए उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इन्हें प्रदान किया गया था। ठीक, नेक्स्ट है आपका हिंदी में प्रथम ज्ञान हिंदी में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त महिला। देखिए अगर महिला पूछेगा प्राप्त महिला, तब तो महादेवी वर्मा जी हो जाएंगी। यामा के लिए 1982 में इन्हें दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार। हिंदी भाषा के लिए हम बात कर रहे हैं। हिंदी भाषा में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रानंदन पंत जी को चिदम्बरा के लिए दिया गया 1968 में। तो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, ये हिंदी में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार है और हिंदी में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त महिला है, तो महिला में महादेवी वर्मा जी हैं और ऐसे ज्ञानपीठ पुरस्कार में आपका आ जाएगा सुमित्रानंदन पंत जी। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा। और इसके अलावा जो है फर्स्ट टाइम चैनल पे जो लोग भी विजिट कर रहे हैं प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।